Hello everyone, this is nilofer neha khan and welcome to our YouTube channel shikshaalaya। तो आज हम बात करेंगे नवोदय विद्यालय की तरफ से टीचर्स रिक्रूटमेंट निकाली गई है। जैसे कि आप लोग थंबनेल देख के समझ ही गए होंगे, जो ये रिक्रूटमेंट है आपकी जयपुर रीजन की तरफ से है। जयपुर रीजन में जैसे कि आपको पता है नवोदय विद्यालय अलग अलग रीजन्स में बटा हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पर जयपुर रीजन के अंतर्गत आपके कौन कौन से एरिया पड़ जाते हैं, वो आपका पड़ता है राजस्थान, हरियाणा, दिल्ली, ठीक है। ये सारे ही जितने भी नवोदय विद्यालय इनके अंतर्गत आते हैं, यानी कि हरियाणा, राजस्थान और दिल्ली में जितने भी नवोदय विद्यालय जो रहते हैं उनमें टीजीटी, पीजीटी और मिसलिनियस कैटेगरी के जो टीचर्स हैं उन सभी से रिलेटेड आपकी नोटिफिकेशन रिलीज़ किया गया है, ठीक है। अप्लाई कैसे करना है, क्या इंपॉर्टेंट डेट्स रहेंगी, सारी चीज़ों के बारे में डिटेल में बात करेंगे। लेकिन वीडियो स्टार्टिंग में मैं आप लोगों को कुछ चीज़ें स्पेशली बता देती हूँ। जैसे कि यहाँ पर एक चीज़ याद रखिएगा कि जो वैकेंसी है ये निकाली गई है, इनका जो लास्ट डेट आपको पता है सात जून रहेगी, लेकिन यहाँ पर जो आपका इंटरव्यू कराया जाएगा ना वो ऑनलाइन होगा, ठीक है। तो आप किसी भी स्टेट से बिलोंग करते हो, ठीक, तो आप लोग अप्लाई कर सकते हो। इंटरव्यू एक बार ज़रूर फेस करना और अगर आप सिलेक्ट होते हो तो आप लोगों को आगे के प्रोसीजर के लिए बुलाया जाएगा, ठीक है। ये चीज़ समझ आ गई। दूसरी चीज़, कई ऐसी पोस्ट हैं जिनमें आपका बीएड कंपलसरी नहीं है, ठीक है। तो अगर आप विदाउट बीएड भी हैं तो भी आप इस वीडियो को कंप्लीट देखिएगा, ताकि अगर आप लोगों को लगता है कि टीचिंग फील्ड में जाना है तो वहाँ पर भी आप लोगों के लिए अच्छी अपॉर्चुनिटी बन सकती है। और देखिए, जैसे कि कई बच्चे वेट कर रहे हैं काफ़ी टाइम से कि एनवीएस की जो रिक्रूटमेंट है परमानेंट रिक्रूटमेंट के लिए, या केवीएस की या dsssb की, खैर dsssb की तो चल ही रही है, ठीक है। तो आप एक चीज़ समझिए कि इस टाइम है ना, अगर आप किसी जॉब में भी रहते हो हुए भी अपना सिलेक्शन ले सकते हो, ठीक है। ये एक्सपीरियंस आपका कहीं वेस्ट नहीं होगा, ठीक। बात करें आपकी पोस्ट की, तो पोस्ट में सबसे पहले मैं आप लोगों को बता देती हूँ कि किन किन पोस्ट के लिए आपकी वैकेंसी निकाली गई है। रीजन्स आपको पता चल गए कहाँ कहाँ। तो ऑनलाइन एप्लीकेशन आपका सत, सत्रह और सॉरी सत्ताईस मई से शुरू हो चुका है, जो कि आपका सात जून तक रहेगा, ठीक है। आज आपकी पाँच तारीख है, यानी कि आपके पास दो दिन है। जब भी आपको ये वीडियो मिलता है उसके विद इन दो तीन मिनट बाद आप लोग से रिक्वेस्ट है अपना अप्लाई ज़रूर करने जाना, ठीक है। इसके बाद एप्लीकेशन की जो लास्ट डेट रहेगी वो सात तारीख रहेगी, और जो वेरिफिकेशन और डॉक्यूमेंट करेक्शन, ठीक है, इनकी जो डेट रहेगी वो दस जून रहेगी, ठीक है। तो और जो आपका जो आप लोगों को इंटरव्यू जो रहेगा आपका चौदह से अट्ठारह के बीच में आपका इंटरव्यू रहेगा और जो फाइनल मेरिट लिस्ट आ जाएगी वो आपको बीस तारीख तक देखने को मिल जाएगी, ठीक है। तो ये ज़रूर देखिएगा, ठीक है। उसके बाद अगर बात करें हम आपकी पोस्ट के बारे में तो टीजीटी में सबसे पहले Hindi, English, maths, science, social science और आपका टीजीटी कंप्यूटर साइंस की वैकेंसी है, ठीक है। बाकी आपकी थर्ड लैंग्वेज की वैकेंसीज हैं जैसे कि कन्नड़ा, मलयालम, तेलुगु, मराठी, गुजराती, ओड़िया, पंजाबी, असामी, ठीक है। फिर टीजीटी आर्ट और टीजीटी फिजिकल एजुकेशन मेल और फीमेल दोनों की अलग अलग वैकेंसी है। फिर आपका टीजीटी म्यूजिक लाइब्रेरियन, फिर आपकी लाइब्रेरियन की है। फिर आपकी यहाँ पर पीजीटी पोस्ट शुरू हो जाती हैं जिसमें कि आपकी सबसे पहले जो देखने को मिलती है पीजीटी हिंदी की पोस्ट देखने को मिलती है। फिर PGT English, PGT maths, PGT physics, PGT chemistry, PGT biology और PGT history, PGT geography, PGT economics, PGT commerce, PGT computer science, ठीक है। ये सारी वैकेंसीज हैं। अभी दो तीन चीज़ें मैं आप लोगों को क्लियर कर दूं। जैसे कि बात करें आपका टीजीटी लेवल पे, तो टीजीटी लेवल पे आप लोगों को पता ही होगा कि आपके पास ग्रेजुएशन प्लस बीएड प्लस आपके पास सीटेट पेपर टू क्वालिफाइड होना चाहिए किसी भी पोस्ट के लिए अप्लाई करने से पहले। पहली चीज़ क्लियर हो गई। बात करें टीजीटी में, ओ सॉरी पीजीटी में, तो पीजीटी में आपकी जो एसेंशियल क्वालिफिकेशन रहेगी वो रहेगी आपकी, आपका पास मास्टर डिग्री होनी चाहिए, ठीक है, और आपके पास बीएड होना चाहिए, ठीक है। सीटेट की रिक्वायरमेंट पीजीटी लेवल पे नहीं रहती, ठीक है। अब मैं आपको ऑफिशियल नोटिफिकेशन के माध्यम से आपकी इसेंशियल क्वालिफिकेशन बता देती हूँ। देखिए यहाँ पर देखिए, जैसे कि आपको पता ही है, आपके पास मास्टर डिग्री होनी चाहिए, मास्टर डिग्री होनी चाहिए और आपके पास जो टीजीटी में आपके पास ग्रेजुएशन होनी चाहिए और बीएड और आपका ये रहे, ठीक है। बाकी आप सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन देख लीजिए अपने, ठीक है। इसके बाद आ, ये देखिए टीजीटी, जैसे टीजीटी में दे रखा है सारी चीज़ें आप लोगों के टीजीटी सोशल साइंस में दे रखा है। टीजीटी सोशल साइंस में आपके पास हिस्ट्री या ज्योग्राफी में से कोई एक कंपलसरी रहेगा ही रहेगा, ठीक है। उसके अदर आप कोई और सब्जेक्ट ले सकते हो, ठीक है। और थर्ड लैंग्वेज में इन्होंने दे रखा है, ठीक है। कर लेते हैं आपकी एज की, तो फिफ्टी ईयर्स तक आप अप्लाई कर सकते हैं। और यहाँ पर वेटेज दे रखा है एजुकेशनल क्वालिफिकेशन का, जिसमें कि इसेंशियल क्वालिफिकेशन जो रहेगी आपकी फोर्टी परसेंट रहेगा उसका, ठीक है, कंसर्न सब्जेक्ट में।
सेवेंटी फाइव आपका टोटल मार्क्स होगा, ठीक है। इसके बाद टी जी टीज़ में दे रखा है, टी जी टीज़ में दे रखा है, ठीक है। और आपका फिर आर्ट टीचर्स का दे रखा है, ये देख लीजिएगा। बाकी ये जो नोटिफिकेशन है मैं आप लोगों को टेलीग्राम पे शेयर कर दूंगी, अपने लेवल पे भी चेक करना चाहते हैं तो चेक कर लीजिएगा। ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक प्लस वहाँ आप अप्लाई कहाँ से कर पाओगे, दोनों चीज़ें ही मैं आप लोगों को टेलीग्राम पे शेयर कर दूंगी। होप से ये वीडियो आप लोगों के लिए यूज़फुल रहा होगा। कोई दिक्कत कोई परेशानी हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करना। बाकी मैंने कोशिश तो की है कि आपको सारी चीज़ें क्लियरली सारी चीज़ें पता चल जाएं। और हाँ, कई बच्चे ऐसे होते हैं जो कि अप्लाई तो करना चाहते हैं लेकिन टाइम की वजह से नहीं, तो पहले ही बता रही हूँ कि अपना जो आपका लास्ट डेट से पहले ही अप्लाई कर देना, क्योंकि ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन है आपका और आपको लास्ट डेट जो रहेगी वो साथ रहेगी, ठीक है। होप सो सारी चीज़ें आप लोगों को समझ आएँ। चलिए मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.